हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस GYAN RATH चैनल पर। आज जो ये वीडियो लाया गया है इसमें जो ट्वेल्थ पीसीएम वाले हैं RRB ALP CBT 2 में, तो उनके लिए physics की ये यहाँ पे टेस्ट सीरीज शुरू हो रही है। इसमें जो आपके जितने भी ट्वेल्थ पीसीएम के जो भी physics के टॉपिक थे जो आपके syllabus के अकॉर्डिंग उनके क्वेश्चंस को इंक्लूड किया गया है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। ये इस सीरीज का पहला टेस्ट होगा, यानी टेस्ट सीरीज़ नंबर 1। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है और इसकी आगे की सीरीज़ को जारी रखना है कि नहीं रखना, आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक GYAN RATH चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक कर GYAN RATH चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे ये फ़ायदा होगा कि जब कभी नई वीडियो अपलोड की जाएंगी तो आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं ट्वेल्थ पीसीएम physics के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके आने वाले एग्जाम में काफ़ी मददगार साबित होंगे। तो इसमें आपका पहला क्वेश्चन है आज का, the curve represent Ohm's law is, Ohm नियम का ग्राफ कैसा होता है। तो आपको बताना है इसमें से ओम्स नियम जो होता है उसका ग्राफ कैसा होगा। और एक बात और, इसमें सारे जो क्वेश्चन है वो बायलैंग्वेज यानी हिंदी और इंग्लिश दोनों में डाले गए हैं, जिससे कि हिंदी वालों को और इंग्लिश वालों दोनों को प्रॉब्लम्स ना हो। तो आपको बताना है ओम्स नियम का ग्राफ कैसा होगा, linear, option B parabolic, option C hyper parabolic या option D none of these. और इसका सही जवाब होगा जो ओम्स नियम होता है उसका ग्राफ हमेशा लीनियर यानी रैखिक होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो ओम्स लॉ होता है जब भी उसका ग्राफ ड्रॉ होता है वोल्टेज और करंट का, तो वो लीनियर ग्राफ होता है। तो ये रहा आपका ओम्स लॉ का ग्राफ। तो आप इसको ध्यान रखना कि इस साइड पे आपकी वोल्टेज होती है और यहाँ पे करंट होती है। तो जो ये ग्राफ है ये लीनियर रेखा आपको ये दिखाई दे रही होगी, तो इसका ग्राफ जो है लीनियर ग्राफ होता है। आपको ऐसा भी पूछा जा सकता है कि आपको ये ग्राफ दे दिया जाएगा तो बताइए कि ये ग्राफ किस लॉ से रिलेटेड है। तो आपको ध्यान रखना है कि ये आपका ओम्स लॉ का ग्राफ होता है। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है total distance covered in total times known as, कुल समय में तय की गई दूरी को क्या कहते हैं? Average speed, uniform speed, option C velocity या ऑप्शन डी एक्सीलरेशन। तो आपको बताना है कुल समय में कुल तय दूरी को क्या कहते हैं। और इसका सही जवाब होगा कुल समय में कुल तय की गई दूरी को आपकी average speed, option number A average speed यानी हिंदी में बोलते हैं औसत चाल कहते हैं। तो औसत चाल होता है total distance upon total time. काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, इससे न्यूमेरिकल्स भी पूछे जा सकते हैं। तो जो आपका जो एवरेज स्पीड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका ये रहा total distance upon total time taken. तो इस फॉर्मूले का आप नोट डाउन कर लें क्योंकि इससे आपके न्यूमेरिकल्स भी पूछे जा सकते हैं। तो आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है deceleration also known as अवमंदन का दूसरा नाम क्या है? एसिलरेशन, ऑप्शन बी इनर्शिया या जड़त्व, ऑप्शन सी रिटार्डेशन या बाधा, ऑप्शन डी फ्रैक्शन। तो आपको बताना है deceleration also known as, इसका दूसरा नाम क्या है? और इसका सही जवाब होगा जो डी एसिलरेशन होता है उसको दूसरा नाम बोलते हैं रिटार्डेशन यानी बाधा। तो डी एसिलरेशन का दूसरा नाम रिटार्डेशन है। तो या आपसे ऐसा पूछा जा सकता है कि रिटार्डेशन किसे कहते हैं, तो आपको याद रखना है जो रिटार्डेशन होता है उसका दूसरा नाम डी एसिलरेशन होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको अगर आपके इससे इसके बारे में पूछा है तो जो डी एसिलरेशन होता है ये अपोजिट होता है एसिलरेशन का। It is the rate of which an object slow down. Deceleration is the final velocity minus the initial velocity. जो फाइनल वेलोसिटी और जो इनिशियल वेलोसिटी होता है वो आपका डी एसिलरेशन होता है। और इसका जो साइन होता है वो नेगेटिव साइन होता है। और जो इसका रिजल्ट आता है वो ड्रॉपिंग यानी वेलोसिटी ड्रॉपिंग होता है, जो उसका वेग होता है जो वस्तु का वो धीरे धीरे कम होता है, तो उसे डी एसिलरेशन बोलते हैं। तो ये था उसके बारे में कुछ एक्सप्लेनेशन। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है sky appears blue due to, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? Option A scattering of light, option B interference of light, option C refraction of light या option D reflection of light. और इसका सही जवाब होगा जो आकाश का रंग जो नीला दिखाई देता है वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट यानी हिंदी में बोलेंगे प्रकीर्णन, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण जो आकाश का रंग है आपका नीला दिखाई देता है। यह क्वेश्चन भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया था। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है radio waves reflected back from which layers. Radio तरंगें किस परत से वापस परावर्तित होती है आपको बताना है। Option A troposphere, option B ionosphere, option C stratosphere या ऑप्शन डी मीजोस्फीयर। और आपका सही जवाब होगा जो रेडियो वेव्स होती है वो आपके ionosphere option number B ion मंडल से परावर्तित होकर वापस पृथ्वी पर परावर्तित होती है। तो इसका सही जवाब है आयन मंडल। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान रखना है जो रेडियो वेव्स होती है वो आपके आयन मंडल से परावर्तित होकर वापस पृथ्वी पर लौटती है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है which one is not a energy source. निम्न में से कौन सा ऊर्जा स्रोत नहीं है? जनरेटर, सोलर सेल, बैटरी या ऑप्शन नंबर डी रियोस्टेट। तो आपको बताना कि निम्न में से कौन ऊर्जा स्रोत नहीं है। और आपका सही जवाब होगा जो ऑप्शन डी रिहेस्टेट होता है वो रिहेस्टेट आपका जो है ऊर्जा स्रोत नहीं है। बाकी आपका जनरेटर भी जो एनर्जी जनरेट करता है, सोलर सेल भी आपका एनर्जी जनरेट करता है और बैटरी भी आपको एनर्जी प्रोवाइड करती है। तो इसलिए आपका option number D rheostat answer होगा। तो ये आपने रियोस्टेट की ये इमेज है, ये आपने देखी होगी, ये आपकी एक कॉयल होती है जिसपे इसको मूव करने से हम जो है इसका रेजिस्टेंस चेंज करते हैं। तो जो रियोस्टेट होता है ये आपको यहाँ पे बताया गया, जो rheostat is a variable resistor use to control current. तो करंट को कंट्रोल करने के लिए जो है हम रियोस्टेट का यूज करते हैं। ये आपने ये प्रैक्टिकल भी किया होगा कि ये रियोस्टेट होता है, इसको ये वाली जो स्लाइड होती है ये इस पर मूव करती है, इससे जो है आपका रेजिस्टेंस जो है वेरी करता रहता है और इससे हम करंट को कंट्रोल करते हैं। आइए देखते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक चार्जेस, विद्युत आवेश की इकाई क्या होती है? Option A coulomb, option B volt, option C ohms या ऑप्शन डी एम्पियर। तो आपको बताना है विद्युत आवेश की इकाई क्या है और इसका सही जवाब है जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है उसकी जो यूनिट होती है वो होती है आपकी ऑप्शन ए कूलम्ब। तो आपको ध्यान रखना इलेक्ट्रिक चार्ज की जो यूनिट होती है एसआई यूनिट वो कूलम्ब होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है one parsec equal to, one parsec किसके बराबर होता है? Three point one five light year, option B four point five light years, option C three point two six light years या option D two point five light years. तो आपको बताना है वन पार्सेक इक्वल टू, और इसका सही जवाब है जो वन पार्सेक होता है उसका जवाब है सही option number C three point two six light years. One parsec equal to three point two six light years होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which kind of waves are used in radar. Radar में किस तरह की तरंग यूज होती है? Radio waves, light waves, X-ray या नन ऑफ दीज. और इसका सही जवाब है option number A radio waves. जो रडार होती है उसमें आपका रेडियो वेव्स का इस्तेमाल किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है fathom is unit of, fathom किसकी यूनिट है? साउंड्स की, डेप्थ की, डिस्टेंस की या एनर्जी की। और इसका सही जवाब है डेप्थ। जो फैदम है ये आपकी डेप्थ की यूनिट है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है gravitational acceleration value maximum at, गुरुत्वीय त्वरण का मान सर्वाधिक कहाँ पे होगा? और इसका सही जवाब है option number A at poles. जो ध्रुव होते हैं वहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण का मान सबसे ज़्यादा होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है speed of a body is particular direction is called, किसी विशेष दिशा में वस्तु की गति को क्या कहते हैं? और इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए वेलोसिटी, यानी वेग। किसी विशेष दिशा में वस्तु की गति को जो है वेग कहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये थे आपके ट्वेल्थ पीसीएम के जो L P C B T two के लिए कुछ इंपॉर्टेंस के सीरीज का वीडियो का पार्ट वन टेस्ट सीरीज का। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करना ना भूलें। जो लोग नए हैं जिन्होंने अभी तक GYAN RATH चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा लें। और जो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इसकी आगे की सीरीज को जारी रखना है कि नहीं। धन्यवाद।